लेकिन हमारे साथ जुड़े हैं doctor S C L Gupta, BJP नेता, और अभिनंदिता माथुर है प्रवक्ता आम आदमी पार्टी। अभिनंदिता माथुर, ये सिर्फ कहना कि दिल्ली के शिक्षा मंत्री जो स्कूल खुलवा रहे हैं उनको Target किया जा रहा है, ये कोई तर्क नहीं है ये कहने के लिए कि ये निर्दोष हैं मनीष सिसोदिया, क्योंकि वो दो मामले अलग हैं। हो सकता है अच्छे शिक्षा मंत्री हैं और स्कूल खुलवा रहे हैं, लेकिन अगर शराब नीति जो नई बनी, घोटाला उसमें है, आपने भी सुना और ये तो सब जगह पे है कि कैसे ट्वेल्व हाइक करके ट्वेल्व परसेंट किया गया, उसमें से सिक्स छः फीसदी जो है आम आदमी पार्टी ने अपने इलेक्शन की फंडिंग के लिए इस्तेमाल किया, तीस हजार करोड़ के घोटाले की बात है। तो ये इसको इसके में सफाई क्या है आम आदमी पार्टी की, क्योंकि लगातार आम आदमी पार्टी के नेताओं के बयान सिर्फ यही हैं कि ये गंदी राजनीति है, मनीष बेकसूर हैं आम आदमी पार्टी के, अरविंद केजरीवाल का कहना है, और ये तानाशाही की इंतहा है। आतिशी कह रही हैं कि वो पैसे कहाँ हैं, पर कहीं ये नहीं बताया जा रहा कि आप ये किस आधार पे कह रहे हैं कि भ्रष्टाचार नहीं हुआ है।
देखिए नगमा जी, इस पूरे मामले के दो पहलू हैं, दो एस्पेक्ट्स हैं। एक इसका एस्पेक्ट या पहलू है लीगल और दूसरा है पॉलिटिकल। जहां तक कि मामला लीगल वाला है उसमें बहुत क्लियर है, कुछ एक्यूजेशंस हुई हैं, कुछ एलिगेशंस लगी हैं और हम उनको कोर्ट ऑफ लॉ में डिफेंड कर रहे हैं और डिफेंड करेंगे। उसमें भी अगर देखें तो किसी प्रकार की कुछ मिसकम्युनिकेशंस होती हैं जो कभी-कभी बीजेपी की तरफ से भी मीडिया में चली जाती हैं या और पब्लिक में जाती हैं, जैसे कि अभी आपके ही चैनल पे हो रहा था कि वो सत्ताईस हैं या पैंतालीस हैं या तो इस तरह का एक तथ्यों को लेके एक अजीब सा नैरेटिव बनाया जाता है। कल वाली जो घटना है मनीष सिसोदिया जी के अरेस्ट,
तो कितनी बार फोन बदले गए अभी अभिनंदिता माथुर, आपसे ही पूछ लूं, क्योंकि कोई बीजेपी के कई नेता अलग अलग बयान देते हैं, कोई सत्ताईस कहता है, कोई चालीस कहता है।
आपको वो मैं मुझे पता नहीं है कि ये चार्जशीट में कितने क्या लिखा हुआ है, इसलिए मैं अभी आपको उस पर नहीं बोल सकती और अभी तो एज वी स्पीक वो केस हो रहा है।
जी जी।
ये कल वाला जो चल रहा है, आ, कल जो अरेस्ट हुआ है वो हम उसको बिल्कुल अनकॉन्स्टिट्यूशनल इसलिए मान, मानते हैं या उस पर रेज कर रहे हैं क्वेश्चन, क्योंकि मनीष जी को आप एक साल से इधर उधर उनकी हर तरीके से, उनके घर में, उनके गांव में, उनके दफ्तर में, हर हर जगह आपने रेड मार ली, आपको कुछ मिलता नहीं है और फिर आप फाइनली चार्जशीट में भी उनका नाम नहीं लगाते हैं। कल ऐसा हुआ कि यूजुअली आपका अरेस्ट होता है एविडेंस मिलने पे, यहाँ हो रहा है कि एविडेंस नहीं मिला और इसलिए तो जो एविडेंस का ना मिलना है उसका एविडेंस का ओनस जो है वो प्रोसिक्यूशन के पास है। तो ये कुछ लीगल इसके पहलू हैं। मेन इसका जो पहलू है वो पॉलिटिकल पहलू है, ठीक है।
जी जी। हम्म।
तो मैं मतलब ये कहना चाहती हूँ कि एक तो हम लीगली साउंड ग्राउंड पर हैं, दूसरा जो इसका पॉलिटिकल पहलू है वो पूरी दिल्ली को और पूरे देश को आज दिख रहा है। हम वेरी स्ट्रांगली ये बिलीव करते हैं कि ये जो बीजेपी की एक मोडस ऑपरेंडी है कि जिस जिस स्टेट में उनकी सरकार, उनकी पार्टी की सरकार है, वहां सब सही है, वहां कोई एक्शन नहीं होगा। और ये सिलेक्टेड जो इन्होंने अटैक्स करने शुरू किए हैं ऑपोजिशन पे, हम तो ये झेल ही रहे हैं और दिल्ली वाले भी अनफॉर्चुनेटली हमारे साथ ये झेल रहे हैं। तो वो जो सिलेक्टिव वो है, जब आप अगर आप उनको देख लीजिए असम के चीफ मिनिस्टर को, वो जब कांग्रेस में होते हैं तो उनके ऊपर बहुत गंभीर, बहुत बहुत सीरियस चार्जेस फ्रेम हुए हुए हैं करप्शन के, फिर वो जी जी, और बीजेपी में जब वो जाते हैं तो फिर वो चार्जेस जो हैं वो गायब हो जाते हैं पब्लिक डोमेन से, या मतलब लाइन ऑफ कोर्ट ऑफ।
हिमंता बिस्वा शर्मा पे। हम्म हाँ, लगातार ये तमाम लोग उठा रहे हैं बात को कि बीजेपी में अगर कोई चला गया तो वो वॉशिंग मशीन है, वहां से बिल्कुल साफ होकर निकलते हैं, आपके तमाम लोग कहते रहे।
बिल्कुल बिल्कुल। और ये देखिए, मैं ऐसे कई एग्जाम्पल हैं, ऐसे कई
इसके बावजूद इसके बावजूद अभिनंदिता, ये नहीं हो सकता कि बीजेपी में जाने से अगर कोई पाक साफ हो गया तो हो गया, लेकिन ये कि चूंकि वो ऐसा कर रहे हैं इसलिए यहां पर कुछ गड़बड़ नहीं हुई होगी, इस पे इन्वेस्टिगेशन तो होनी ही चाहिए।
नहीं, मैं हाँ
अब मेरा एक हाँ तो
बिल्कुल होनी चाहिए, इन्वेस्टिगेशन हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए और इन्वेस्टिगेशन का हम स्वागत करते हैं। इनफैक्ट इन्वेस्टिगेशन के साथ तो हम कोऑपरेट भी कर रहे हैं।
पर आप कह आप कह रहे हैं कि ये जो कल इनको गिरफ्तार किया गया वो सही नहीं है और गिरफ्तारी नहीं होनी चाहिए थी, इन्वेस्टिगेशन वैसे भी चल सकती है।
जी
बहरहाल बीजेपी का ये कहना है कि कई बार गिरफ्तारी इसलिए कस्टडी इसलिए ज़रूरी होती है क्योंकि कई ऐसी बातें होती हैं जिनका जवाब नहीं देते हैं, शायद इसलिए।
देखिए ये
अब मनीष सिसोदिया के पास बहुत सारे विभाग वो देख रहे थे, 18 जैसा कि आ, हमें जानकारी है। आ, आम आदमी पार्टी के लिए कितनी बड़ी मुश्किल है ये अभिनंदा अभिनंदिता माथुर, खास करके केजरीवाल सरकार के लिए दिल्ली में शिक्षा मंत्री हैं, डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं, तो ये एक पहले से एक नेता जो हैं वो जेल में थे, लेकिन मनीष सिसोदिया का जाना जाहिर है कि एक बहुत बड़ी परेशानी खड़ा करता है।
बिल्कुल ये हमारे लिए एक सीरियस ब्लो है, इसमें कोई डाउट नहीं है। मनीष सिसोदिया जी हमारे बहुत वरिष्ठ, बहुत इंपॉर्टेंट नेता हैं सरकार में भी दिल्ली की और पार्टी में भी, और इसीलिए ये हमें बात बहुत अजीब लगती है कि बहुत कम ऐसा देखा होगा कि इतने छोटे चार्जेस पे, जो कि फ्रेम्ड ही नहीं है अभी प्रॉपरली, उस पे किसी सिटिंग डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर को अरेस्ट किया जाए, क्योंकि आप एक जब पब्लिक ऑफिस में होते हैं और आपके पास एक पब्लिक की जिम्मेदारी होती है, तो जब आपके पास चार्जेस, ठीक है, तो आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लेकिन हम एक आंदोलन की आई हुई पार्टी हैं और ऑनेस्टली नगमा जी हमारे पास इस टाइम कोई चॉइस नहीं है।
जी। हम्म हम्म हम्म
जिस तरह से हमारे काम को स्टाइफल लगातार करा जाता है, हम लोग तो
हम्म यहाँ पे आप दफ्तर पे भी कुछ कार्रवाई लगातार सुन रहे हो रही है और नेताओं को, कार्यकर्ताओं को पकड़ा जा रहा है।
ये बहुत एक अजीब सी अजीब सी जी बहुत एक अजीब सी घटना हो रही है। दो चीजें आज बड़ी पिक्यूलियर हुई हैं। अ, हमारे कई सारे जो एमएलएज हैं उनके घर में या उनके घर के आसपास सुबह से ही पुलिस पहुंची है और उनकी और उनके कार्यकर्ताओं की रिस्ट्रिक्शंस रोकी गई हैं।
हम्म
दूसरा, दिल्ली पुलिस बिना किसी, हाँ, मूवमेंट रिस्ट्रिक्शन के, दिल्ली पुलिस बिना किसी मतलब स्पेसिफिक एक्शन के आम आदमी पार्टी के दफ्तर में घुस के मारपीट करती है।
मूवमेंट पे रिस्ट्रिक्शंस हैं। हम्म हम्म हम्म
देखिए, या तो ऐसा हो कि आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता कहीं कर्फ्यू वाली जगह में जा रहे हैं या सड़क,
जी, तो कहीं कुछ हो नहीं रहा है, बावजूद इसके दिल्ली पुलिस इस तरह की कार्रवाई कर रही है।
कोई न्यूसेंस नहीं हो रही है।